हेलो बच्चों, आज मैं आप लोगों को क्लास नाइन्थ की डीओई की तरफ से आपको एक मैथ्स की हिंदी मीडियम में support material की बुक मिली है। ठीक है, ये लेटेस्ट एडिशन की बुक है, आपके पास 2023 टू 24 की ही बुक है। इसमें हमने अपना चैप्टर नंबर वन संज्ञा पद्धति, ये चैप्टर स्टार्ट कर रखा है। काफ़ी क्वेश्चंस चैनल पे अपलोड है, आप वहाँ से कर सकते हैं। लास्ट जो क्वेश्चन चैनल पे अपलोड होगा वो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है। तो लास्ट क्लास में हमने यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था। आज मैं आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री कराने वाली हूँ और फोर्टी फोर, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल अच्छे से आप इन्हें समझिएगा। देखो, देखने से ये क्वेश्चन ज़रूर आपको ऐसा लग रहा होगा कि बहुत लेंदी क्वेश्चन है, है ना, पर चलो सॉल्व करके देखते हैं स्टेप बाय स्टेप, तब पता चलेगा कि एग्जैक्टली ये क्वेश्चन लेंदी है या नहीं है। फोर्टी थ्री में आपसे क्या कह रहा है, आपको सरल करना है, सिर्फ मान निकालना है। जब तक आप हल कर सकते हो तब तक आप हल करो, क्लियर है। अब यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, देखो one upon one plus x की जो घात है वो बी माइनस ए है, प्लस एक्स की घात है सी माइनस ए, फिर है plus one upon one plus x की घात a minus b plus x की घात सी माइनस बी। यहाँ पर जो ये बी है ये एक्स्ट्रा है, इसे हटा दूँ, ठीक है। फिर कह रहा है one upon one plus x की घात है a minus c plus x की घात है बी माइनस सी। तो देखो आपको पता है यहाँ पर ये घात माइनस में तभी होती है जब आधार जो आपके हर होते हैं, बेस होते हैं, आधार कह लो उन्हें चाहे आप, जो आपके वो सेम होते हैं और बीच में क्या होता है डिवाइड का साइन होता है, तो घात माइनस हो जाती है, है ना। तो क्या मैं इस पूरे को ये लिख सकती हूँ one upon one plus x की घात बी अपॉन एक्स की घात ए, इसको मैं अपॉन में लिख सकती हूँ ना, तभी तो घात माइनस में हुई होगी। ऐसे आप यहाँ एक्स की घात सी अपॉन में एक्स की घात ए लिख सकते हो। दूसरे वाले पद में भी आप यही कर सकते हो, ठीक है ना। ऐसे आप तीसरे वाले पद में भी यही कर सकते हो, एक्स की घात बी अपॉन में एक्स की घात सी, इसके नीचे कुछ नहीं है वन, इसके नीचे कुछ नहीं है वन, इसके नीचे कुछ नहीं है वन। अब मैंने क्या किया है यहाँ पर, जो ये नीचे वाले हैं ना इनके हर एक जैसे कर दिए, तो एलसीएम लेना पड़ेगा तो एक्स की घात ए ही आएगा। ऊपर वाला अंश का जो ए है वो ऐसी ही वन ऐसी लिखा है, उसमें कोई चेंज नहीं है, तो एक्स की घात ए, एक्स की घात बी, एक्स की घात सी आ गया। ऐसे यहाँ पर भी यही किया मैंने, एक्स की घात बी, एक्स की घात ए, एक्स की घात सी आ गया। सेम यहाँ पर भी ऐसे ही किया, X की घात सी, एक्स की घात बी और एक्स की घात ए और बी दोनों आ गए। अब जब ये नीचे वाला हर है, नीचे से ऊपर जाएगा तो पलट जाता है, रेसिप्रोकल हो जाता है, तो x की घात ए ऊपर आ जाएगा, नीचे रहेगा x की घात ए, x की घात बी और x की घात सी। ऐसे यहाँ x की घात बी ऊपर हो जाएगा। अब देखो यहाँ x की घात b, x की घात a और x की घात c है, तो प्लस में मैं आगे पीछे लिख सकती हूँ ना, तो मैंने उन्हें बिल्कुल ऑर्डर से लिख लिया ए बी सी। सेम ऐसे इसमें किया, पहले ए वाला लिख लिया, फिर बी वाला लिख लिया, फिर सी वाला लिख लिया। अब तीनों के हर एक जैसे हैं तो आप उन्हें एक ही बार लिख सकते हो, लिख सकते हो ना। और ऊपर वाले तीनों अंश वाले प्लस हो जाएंगे, कट गए दोनों क्योंकि सेम थे, आंसर आपका वन आ गया। हुआ क्लियर? ये था फोर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन। क्वेश्चन कितना बड़ा था और आंसर कितना छोटा सा है, वन। स्टेप बाय स्टेप करोगे तो कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तीन या चार स्टेप में ये क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा। ठीक है, चलो फोर्टी फोर पे आए। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर में भी ऐसे ही कुछ दे रखा है, सरल ही करना है आपको यहाँ पर भी। तो यहाँ देखो इस क्वेश्चन को, सबसे पहली बात यहाँ पर x है, यहाँ पर x है और डिवाइड में है, तो घात जो है वो क्या हो जाएंगी, माइनस हो जाएंगी। पर आप अगर ध्यान से देखो तो यहाँ पहले से ही तीनों में माइनस लगा है, तो माइनस माइनस मिलके प्लस होएगा ना, तो इसको मैं लिख सकती हूँ ना ए प्लस बी इस वाले पूरे को, और ये वाला ए माइनस बी ऐसी है, ऐसी इसको लिख सकते हैं बी प्लस सी। पता चला ना आपको प्लस क्यों लगाया, क्योंकि नीचे ऑलरेडी घात में माइनस था इसीलिए। ठीक है, और बी माइनस सी ऐसी है, सी प्लस ए और सी माइनस ए ऐसी है। ठीक है, अब घात के ऊपर घात तो मल्टीप्लाई हो जाती है, तो बी प्लस सी और बी माइनस सी हो गया, C plus A C minus A. इसमें सर्वसमिका लग रही है ए प्लस बी और ए माइनस बी की, तो A square minus B square. इसमें भी सर्वसमिका लग रही है सेम, इसमें भी वही सर्वसमिका लग रही है। अब तीनों के में एक्स है और बीच में मल्टीप्लाई है तो घात प्लस हो जाएंगी, हो जाएंगी ना तीनों घात plus, B square minus C square, C square minus A square. ये इससे कट गया, ये इससे कट गया, ये इससे, तो x की घात ज़ीरो आ गई। जिसकी भी घात ज़ीरो होती है वो वन होता है, तो इसका आंसर भी आपके पास वन ही है।
क्लियर हुआ? ये था क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर। तो आज की क्लास में दो क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए, दोनों आपको मिल जाएंगे, ये आप चैनल पे से कर लीजिए इसे अच्छे से। इसके साथ साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए इन वीडियोस को, उन्हें बताइए कि इस चैनल पे support material के सॉल्यूशंस अपलोड होने शुरू हो गए हैं। साथ के साथ चैप्टर नंबर टू भी अपलोड हो रहा है आपका इसी चैनल पे, तो आप उसको भी साथ साथ कर सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर करो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी वीडियोस अपलोड हो। आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you.